अगर आप यहाँ पर अपने लिए एक नया गेमिंग PC बनाने वाले हो तो जादा तर चांस ऐसे हैं कि आप AMD के साथ जाओगे क्योंकि आज के डेट पर AMD जो आपको value offer करता है वो काफी जादा है अब चाहे आप price ले लो या performance ले लो दोनों ही यहाँ पर चीज जो आपको AMD offer करता है वो काफी अच्छी चीज है लेकिन यहाँ पर कुछ और भी ऐसी चीज हैं जिसको कि लोग काफी ignore कर देते हैं जिसमें से एक AMD के box cooler है तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले AMD के box cooler के बारे में और आपको कुछ ऐसी चीज़े बताएंगे जो कि आप box cooler के बारे में नहीं जानते हैं वेल तो अगर आप भी AMD के box cooler के बारे में जानने में इंटरेस्टेट है तो इस फीडियो का उन तक जरूर देखें मेरा नाम है अबदुल राशद और आप देख रहे दा इंडियन बजट गेमर सो लेट्स विगेंड अगर आप यहाँ पर ryzen series के कोई भी processor लेते हो ना तो वहाँ पर box में आपको उसके हिसाब से cooler भी देखने को मिल जाता है for example अगर आप एक low end processor लेते हो जैसे की ryzen 3 तो उसके लिहाँ से आपको एक cooler मिल जाता है और वही दूसरी तरह अगर आप एक high end processor लेते हो जैसे की ryzen 9 या ryzen 7 तो वहाँ पर आपको उस processor के हिसाब से एक heavy cooler देखने को मिल जाता है तो यहाँ पर आपको कोई अलग से spend नहीं करना पड़ता है cooling के लिए वही अगर आप दूसरी ब्रैंड की साथ जाते हो तो वहाँ पर आपको cooler अलग से लेना पड़ता है जो की 10-15,000 रुपए का अलग से खर्चा होता है करेंटली यहाँ पर AMD के 5 टाइप का cooler होते हैं जैसे की rate, stealth cooler, rate, aspire cooler, aspire का एक RGB वेरियंट पी आता है rate, max cooler और एक rate, prism cooler यहाँ पर मैं अगर आपको एक interesting fact बताओ जितने भी cooler है ना यह cooler बनाय जाते है cooler master की तरफ से और cooler master PC industry में काफी time से है especially cooling segment में तो जितने भी cooler यहाँ पर आपको देखने को मिलते है वो processor के हिसाब से बिलकुल perfect तरीकी से बनाय गया है थाकि वो उनको proper cooling provide कर सके और यहाँ पर आप लोग XFR के बारे में तो already जानते ही होगे extended frequency range मतलब कि जब आप CPU heavy task करते हो AMD platform पे तो processor automatically overclock हो जाता है ताकि आपको थोड़ा सा better performance मिल सके और processor automatically overclock तभी जादा से जादा होता जब उसे cooling sufficient मिलती है और sufficient cooling के लिए AMD के जो box cooler होते मैं मानता हूँ वो more than enough होते है और वही अगर आप थोड़ा सा higher end models के साथ जाते हो जैसे की aspire max या prism तो वहाँ पर आपको RGB flavor भी देखने को मिल जाता है जो कि majority of the motherboard को out of the box support करता है नाव भी यहाँ पर बात कर लेते हैं coolers के बारे में rate steels जो cooler है वो आपको मिल जाता है AMD के थोड़े से budget segment के processors के साथ जैसे की Ryzen 3 या basic वाला Ryzen 5 के साथ यह cooler के बारे में अगर मैं आपको बता हूँ यह cooler जो है still काफी sufficient है cooling के लिए वह अगर बात करें rate aspire के बारे में तो यह थोड़ा सा upgraded version है steel का यहाँ पर आप देख सकते हो cooler थोड़ा heavy है यहाँ पर जो aluminum का use किया गया है वो थोड़ा जादा अगर आप compare करते हो steel से यह cooler बेसिकल थोड़े से heavy processors के लिए बनाए गया है जैसे कि Ryzen 5 3600X क्योंकि वो processor थोड़ा सा जादा power consume करते हैं और जाइड सी बात है थोड़ा सा जादा heat भी generate करते हैं और वहाँ पर rate aspire cooler काफी अच्छे तरीके से perform करता है अब इसी cooler का एक RGB variant भी आता है जहाँ पर आप RGB को अपने ही साथ से customize भी कर सकते हो और वही अगर बात करें rate prism के बारे में तो वो थोड़ा सा आपको higher end model के साथ देखने को मिलता है जैसे कि Ryzen 7 या Ryzen 9 यह cooler जो है वो एक heavy processors के लिए बिलकुल perfect option रहेगा और साथी में यहाँ पर आपको RGB का भी flavor देखने को मिल जाता है जिसको कि आप चाहो तो अपने motherboard के तुरू control भी कर सकते हो तो overall यहाँ पर आप देख सकते हो कि AMD platform जो है आपको काफी अच्छी value भी offer करता है performance भी अच्छा offer करता है प्लस यहाँ पर जो आपको box cooler भी देखने को मिलते हैं वो पर काफी अच्छे होते हैं और मैं मानता हूँ आपको कोई अलग से cooler लेने की जुरूरत नहीं पड़ती है वेल दोस्तों यह थे AMD के box cooler I hope आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को पास जल्दी से लाइक करें सब्सक्राब करें हमारे इस चैनल को कि क्यों लोग लाते रहते हैं से daily awesome content तो अन तक देखने के लिए thank you